हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का informate education में। सो गाइस, मेरा नाम है रोहित प्रजापति और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं about HPCL. HPCL kya hai? देखिए, ये है hindustan petroleum corporation limited. आप में से या आपके किसी ना किसी परिवार मेंबर में से किसी ना किसी ने या तो अपनी स्कूटी, बाइक, कार या फिर अगर आपके पास ट्रक भी है तो ट्रक में भी या तो डीजल या फिर पेट्रोल इसके पेट्रोल पंप से ज़रूर डलवाया होगा। डलवाया है कि नहीं? तो इसी organisation के बारे में हम काफ़ी सारी डिटेल में वीडियो बनाए हैं, मतलब इसके काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। मैं गारंटी देता हूँ अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हो तो आपको बहुत सारी नॉलेज इस पर्टिकुलर organisation के बारे में मिल जाएगी और काफ़ी कुछ अच्छा आप गेन करोगे इस वीडियो से। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और बता दूं, ये जो वीडियो है हमारी महारत्ना की सीरीज़ है हमारे चैनल पे, उससे रिलेटेड वीडियो है। जो भी कि इंडिया के महारत्ना organisation है उसके बारे में हमने काफ़ी सारी चीज़ें एक्सप्लेन करी हैं अलग अलग organisation के बारे में। तो अगर चाहें आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट वाले एरिया में जाइए, वहाँ पर वो वीडियोज़ अवेलेबल है, easily you can watch that. ठीक है, आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ बता दूँ, देखिए आप हमें चाहें तो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम कई सारे अपडेट डालते रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं, बात करते हैं डिटेल में। Hindustan petroleum corporation limited, petroleum corporation नाम से आप समझ सकते हो। देखिए रिफाइनरी, जैसे मैंने बता दिया पेट्रोल पंप भी है इनके, तो पेट्रोल पंप है तो भाई ये पेट्रोलियम रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट होते हैं ना उनसे रिलेटेड चीज़ें ही बनाते हैं। ठीक है, वो चीज़ें आगे डिस्कस होंगी। फिलहाल बात करते हैं स्टैब्लिशमेंट से। तो देखिए इसकी स्थापना जो हुई थी 1974 में स्टैब्लिश हुआ था आफ्टर मर्जर ऑफ दो organisation को मर्ज किया गया था, एक था erstwhile and Lube India Limited, इन दोनों को मर्ज कर दिया गया था 1974 में और उसके बाद इसकी स्थापना करी गई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई महाराष्ट्र में। ठीक है, इतना क्लियर। अब यहाँ बात कर लेते हैं, देखिए ये थोड़ी सी एक मिस्टेक है, इसको मैं करेक्शन करना चाहता हूँ। यहाँ पे है Calltex, Calltex oil refining India limited, C O R I L आप बोल सकते हैं। इसका भी मर्जर HPCL में, मतलब hindustan petroleum corporation limited में 1978 में कर दिया गया था। ये फिर ये और बड़ी बन गई। उसके बाद एक और organisation का मर्जर हुआ जो कि है कोसान गैस, ठीक है, इसका भी मर्जर हुआ था उन्नीस सौ, ये 1979 में, ठीक है, इसका मर्जर इसमें कर दिया गया था। तो ये काफ़ी बड़ी organisation बन गई थी इनके बाद। फिर क्या हुआ, 1 नवंबर 2017 को यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया था कि जो ओएनजीसी है, ओएनजीसी में बता दूं, ओएनजीसी भी महारत्ना organisation है, इसके, इसके ऊपर वीडियो हमने पहले ही बना रखी है, ठीक है। तो ओएनजीसी ने इसको एक्वा-, इसके 51.11% शेयर जो होते हैं वो एक्वायर कर लिए, मतलब इसकी जो पेरेंट organisation है वो बन गई ओएनजीसी, ठीक है। मेजोरिटी स्टेक इसने ले लिए, 51 पॉइंट हो गया ना, 50% से अधिक, तो मेजोरिटी आ गई भैया। अब बोलने का उसका जो भी डिसीजन हो, मेन मेन डिसीजन लेने का अधिकार हो गया ओएनजीसी के पास, तो ये हो गया, ठीक है। फिर आती है बारी, this company became a Maharatna PSU. Maharatna की उपाधि मिली इसको जस्ट लगभग, अ, साल या डेढ़ साल, डेढ़ साल से ऊपर लगभग हो गया, 24 अक्टूबर 2019 को ही, ठीक है। तो 2 साल भी पूरे नहीं हुए अभी, तो इसको महारत्ना की उपाधि मिल चुकी है, ठीक है गाइस। तो अब बात करते हैं, देखिए इसकी जो एक थोड़ी रैंकिंग भी आई थी, कुछ रैंकिंग भी मिली थी इसको फॉर्चून ग्लोबल 500 लिस्ट में, जिसमें बताया जाता है कि जो कि है होती हैं बिगेस्ट कॉरपोरेशन, ठीक है, बिगेस्ट कॉरपोरेशन जो होती हैं दुनिया की, उनकी लिस्ट में इसको मिला था थ्री सिक्सटी सेवन्थ पोजीशन, ठीक है, 2016 में तो ये लिस्ट जारी हुई थी उस टाइम। अब आगे चलते हैं, देखिए HPCL मतलब Hindustan petroleum corporation limited run two major refineries, दो बड़े बड़े रिफाइनरीज हैं इनके पास जो कि ये लोग रन करते हैं, which provide wide variety of petroleum products, अलग अलग टाइप के पेट्रोलियम प्रोडक्ट प्रोवाइड करते हैं वहाँ से, ठीक है। वन इन मुंबई, एक तो है मुंबई में जो कि जिसका कैपेसिटी है 7.5 मिलियन टन्स, ठीक है, 7.5 मिलियन मैट्रिक टन्स होता है, ठीक है, तो इतनी इसकी कैपेसिटी है पर ईयर, एक साल की कैपेसिटी है। और एक है वो है विशाखापट्टनम में, ठीक है, उसकी कैपेसिटी है one, eight point three million metric tons, ठीक है, वो भी पर ईयर। तो ये इसकी कैपेसिटी है जो ये दो रिफाइनरी ओन करती है, ठीक है। H P C L hold an equity stake of 16.95% in Mangalore refinery. Mangalore refinery है, उसके भी इसने शेयर खरीद सकते हैं, खरीद रखे हैं जो कि है 16.95%, ठीक है। वो भी एक पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट ही बनाते हैं, वो भी रिफाइनरीज वगैरह बनाते हैं, ठीक है। तो पेट्रोल वगैरह जो क्रूड ऑयल होता है, ONGC ने क्रूड ऑयल निकालते हैं। ONGC, जब आप ONGC वाली वीडियो देखोगे ना, वहाँ बहुत सारी आपको चीज़ें समझ आएंगी कि क्रूड ऑयल कैसे निकलता है। तो जो क्रूड ऑयल निकलता है वो जाता है रिफाइनरीज में, और रिफाइनरी उसको अच्छे से रिफाइन करती है ताकि वो यूजेबल हो सके। हमारी जो गाड़ियाँ होती हैं, जो कार्स होती हैं, बाइक होती हैं, उसमें वो यूज़ किया जा सके। क्योंकि अगर वो रिफाइन नहीं होगा ना, क्रूड ऑयल को डायरेक्टली यूज़ नहीं किया जा सकता, उसको उसको रिफाइन करने के लिए रिफाइनरीज में भेजा जाता है। तो इसकी इसकी कैपेसिटी है guys nine million metric tons, तो इसकी ये भी पर ईयर है, ठीक है। तो ये हो गई। फिर आ जाता है H P C L own largest lubricant refinery. Lubricant मतलब जैसे आप देखते होंगे ग्रीस हो गए, आपकी गाड़ी बाइक में आप ग्रीस लगाते हो, या फिर आप घरों में भी कई जगह होता है ग्रीस वगैरह लगाया जाता है, या फिर अलग अलग टाइप के लुब्रिकेंट्स हो गए, इंजन में भी डाले जाते हैं, ठीक है, इंजन ऑयल वगैरह हो गया। तो ये जो टाइप के लुब्रिकेंट्स बनाते हैं ना, ये भी इन्होंने ओन कर रखा है। Largest lubricant refinery in India, सबसे बड़ी जो लार्जेस्ट लुब्रिकेंट रिफाइनरी है वो भी HPCL ने ओन कर रखा है, उसके पास ही है उसका ownership, which provides international standard lube base oils. This refinery produce India's 40% of total lube base oil production. 40% के आसपास जो भी इंडिया का टोटल प्रोडक्शन है उसका प्रोडक्शन सिर्फ इसी रिफाइनरी से हो जाता है, ठीक है गाइस। फिर आता है the marketing network of HPCL consist of 21 zonal offices, जो इनका पूरा मार्केटिंग सिस्टम है। देखिए इस organisation का इतना नाम आपको पता है, इसका रीज़न यही है कि काफ़ी अच्छी इनकी मार्केटिंग स्ट्रेटजी है। तो मार्केटिंग स्ट्रेटजी कहीं ना कहीं से रन होती है। तो इनके 21 लगभग जोनल ऑफिसेज हैं और 128 रीजनल ऑफिसेज हैं। And also have supply and distribution infrastructure. Supply and distribution infrastructure होना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि देखिए रिफाइनरी होती हैं, ये जो रिफाइनरी पेट्रोल पंप वगैरह में सप्लाई कर जाते हैं तो काफ़ी सारे पाइप वगैरह भी बिछाए जाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को करने के लिए काफ़ी अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होना चाहिए, जो आपका अगर ट्रक से अपने जो रिफाइनरी से लेके आप प्रोडक्ट पेट्रोल या डीजल अपने पेट्रोल पंप पे लेके जा रहे हो तो वो भी एक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हो गया। तो काफ़ी अच्छा इनका डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम भी है, ठीक है। अब बात आती है देखिए एलपीजी बॉटलिंग प्लांट।
इनके पास प्लांट कौन कौन से हैं, किस किस टाइप के ये लोग प्लांट्स रन करते हैं। ये है LPG bottling plant, lube filling plants, retail outlets हैं। रिटेल आउटलेट्स कौन हो गए, जो कि आप ये देखते हो ना, एचपी का पेट्रोल पंप हो गया है ना, एचपी के गैस भी आते हैं, गैस लेने जाते हो ना घरों में आप यूज़ करते हो, तो ये सारे प्रोडक्ट हैं इनके, ठीक है। फिर आ जाता है HPC and lube distribution and HPCL also has IT infrastructure. इनका IT हर एक organisation जो भी बड़ी organisation होती है उसके पास IT infrastructure होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसका रीज़न ये है कि वहाँ से बहुत सारे जो इंपॉर्टेंट डाटा होते हैं वो मैनेज करने में आसानी होती है। तो इनका IT जो सेंटर है और जो डाटा सेंटर है वो है कहाँ पर है, हैदराबाद में, ठीक है गाइज। अब आगे चलते हैं। सो गाइज ये कुछ आ जाते हैं इसके प्रोडक्ट्स, जैसे कि आप पेट्रोल ये लोग बनाते हैं, डीजल बनाते हैं, लुब्रिकेंट्स बनाते हैं, एलपीजी, एलपीजी आप घरों में जो सिलेंडर वगैरह यूज़ होते हैं, ठीक है, तो वो एलपीजी से एलपीजी तो यूज़ होती है। फिर आ जाता है aviation turbine fuel. Aviation turbine fuel मतलब जो एरोप्लेन में जो फ्यूल यूज़ होता है वो भी ये ऑर्गेनाइजेशंस बनाती हैं, ठीक है। फिर साथ साथ इमल्सन भी, और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि ये ऑर्गेनाइजेशंस बनाती हैं। अब बात करें इनकी रिफाइनरीज, तो रिफाइनरी कहाँ कहाँ पे है। देखिए कई सारी रिफाइनरीज हैं, जो कि एक मुंबई रिफाइनरी जो कि मैंने शुरुआत में बताया था, और विशाखापट्टनम रिफाइनरी। तो ये दोनों के बारे में मैंने बताया था कि कैपेसिटी कितनी कितनी है, आप अपनी स्क्रीन पे भी इजीली देख सकते हो, ठीक है। एमएमटी मतलब मिलियन मैट्रिक टन्स, ठीक है। तो मैंगलोर रिफाइनरी भी है, इसकी भी कैपेसिटी इतनी लगभग है, ठीक है। कई कर्नाटका में होती है, ये कर्नाटका में है। गुरु गोविंद सिंह रिफाइनरी ये भटिंडा पंजाब में है। फिर आ जाता है एक बर्मर रिफाइनरी, ये भी है, ये कहाँ पर है, ये राजस्थान में है, ठीक है। और ये गवर्नमेंट, जो राजस्थान की गवर्नमेंट है उसके साथ जॉइंट वेंचर में लगभग इन्होंने बनाया था, ठीक है इस। तो ये हो गया कुछ एग्जाम्पल्स जो कि इनकी रिफाइनरीज के तौर पे हैं। अब आ जाती हैं बात इनकी सब्सिडरीज कौन कौन सी है। सब्सिडरी organisation भी हैं जो कि इनके अंडर ही होती हैं और लगभग इसी के ही पार्ट होती हैं, ठीक है। तो ये है Hindustan petroleum gas. Hindustan petroleum gas, आप गैस लेने जाते हो ना, सिलेंडर लेने जाते हो कि नहीं, या फिर अगर आप ऑर्डर देते हो, मंगाते हो, होम डिलीवरी दे के जाता है तो एचपी का गैस आपके पास आता होगा, तो ये इन्हीं की organisation है, ठीक है। फिर आ जाता है Hindustan petroleum corporation limited biofuels, biofuels भी ये लोग बनाते हैं, ठीक है। फिर आ जाता है C R D A H P C L biofuels, ये अलग organisation है, ठीक है। फिर आ जाता है H P C L Rajasthan refinery limited. तो ये सारी की सारी इनकी सब्सिडरीज हैं जो कि अलग अलग एरिया में काम करते हैं, फोकस करते हैं। इनके जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स हैं वो ये कुछ एग्जांपल है, you are Uran Chakan Shikarpur LPG pipeline है, या फिर ये धर्मपुरी पाइपलाइन है, ठीक है, ये पलनपुर वो वडोदरा पाइपलाइन है। तो ये अलग अलग इनके ऑनगोइंग जो अभी के टाइम में ये लोग प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं वो इनके प्रोजेक्ट्स हैं। चेयरमैन की बात करें और एमडी की बात करें तो चेयरमैन एमडी एक ही होते हैं, इनके हैं मुकेश कुमार सुराना, ठीक है। तो ये इनके चेयरमैन हैं। इसके ओवरऑल जो रिवेन्यू है वो 2020 में रहा था गाइस दो लाख सत्तर हज़ार सात सौ तिहत्तर करोड़। अच्छा, रिवेन्यू की बात करें तो देखिए ये प्रॉफिट नहीं होता है, ये टोटल रिवेन्यू होता है कि उस साल में organisation ने कितना पैसा बनाया। रिवे जो आपका प्रॉफिट होता है ना वो काफ़ी सारी चीज़ें ऑपरेटिंग कॉस्ट वगैरह, प्रोडक्शन कॉस्ट, सैलरी वगैरह और टैक्सेस वगैरह काटने के बाद अलग से ही बैलेंस शीट मिलती है। अगर आप उसको डिटेल में जानना चाहते हो तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ पे बहुत सारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अवेलेबल होती हैं, ठीक है। एम्प्लॉयज़ की बात करें तो इनके लगभग दस हज़ार तीन सौ बावन के आसपास एम्प्लॉयज़ थे 2020 तक। तो ये ये जो दोनों डाटा है ना, ये रिवेन्यू और एम्प्लॉयज़ के, तो ये 2020 का डाटा है।
ठीक है तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा, ठीक है, इन्फॉर्मेशन मिली होगी। मैंने कोशिश करी है जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको दे पाऊँ, अगर कोई गलती होगी तो माफ़ी करना। और आप और भी डिटेल में अगर यहाँ से जानना चाहते हो, इस organisation के बारे में जानना चाहते हो, तो पर्टिकुलर आप इसकी वेबसाइट पर जाइए, वहाँ पर बहुत ही ब्रॉड लेवल पर था, ठीक है, लेकिन मैंने कोशिश किया कि इसको वीडियो में एक समअप किया जाए और आपके पास इसको प्रेजेंट किया जाए। ठीक है आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। ऐसी ही बहुत सारी इन्फॉर्मेशनल वीडियोस को देखने के लिए आप चाहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक कीजिए अगर मैंने कोई आपके लिए वैल्यू एडिशन किया है, कोई इन्फॉर्मेशन अच्छी आपको प्रोवाइड करी है तो, है ना, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।